कुछ आइडिया है कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट है क्या एक्चुअल? ऐसा, ऐसा है कि मैं आप पढ़ा वढ़ा नहीं रहा हूँ भाई, आपसे बात करने के लिए हूँ। आज तो पढ़ाने का सवाल ही पैदा नहीं होता। अकाउंटिंग करते हो? अकाउंटिंग में पहले ट्रांजैक्शंस होता है और उसके बाद रिकॉर्ड करते हैं। फाइनेंशियल मैनेजमेंट क्या है आखिर? Good, BCom.
नहीं, हमें सर पहली क्लास में यही बोले थे फंड्स का प्रॉपर यूटिलाइज करना।
वो बताया जाता, बिल्कुल सही। सबसे पहले कितने नंबर का है? पचास। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कितने नंबर के आएँगे? थर्टी परसेंटेज कहा गया है अभी तक, जब तक एमटीपी नहीं आता हम नहीं मानते। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी दो टाइप के, एक प्लेन और एक है केस स्टडी। अभी तक हमको कुछ भी नहीं पता और यही पास करवाएगा आपको, ठीक है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कैलकुलेटर लाए हो ना सब? बिना जीटी के होगा नहीं, क्योंकि अब तो ठीक। सुनो, फाइनेंशियल मैनेजमेंट क्या है, सिंपल सी बात समझना मेरी बात। मैं डिसीजन मेकिंग है, पूछ ही लेता हूँ, ज़्यादा अच्छा है, देखता हूँ कि कितना गहरे पानी मुझे कितनी मेहनत करना। पहले ये मान लो आ, मैं कहीं पढ़ा रहा था और वहाँ मुझे आ, पढ़ा रहा था तो बच्चे भी अच्छे खासे आ रहे थे। आ, मैं सोचा यार, और मुझे कुछ परसेंटेज मिलता था, तो मैं सोचा क्यों ना यार रेंट पर ले लेता हूँ। मैंने रेंट पर ले लिया, मुझे दस हज़ार रुपये रेंट देना पड़ा। पहला दिन था तो बच्चे बहुत सारे थे, दिक्कत ये फीस जमा नहीं किए थे। मैं सोचा ठीक है कर देंगे, अगले दिन से सब गायब। दस हज़ार रुपये मैं दे चुका हूँ, ठीक है। अब यार मैं एक दिन, दो दिन, तीन दिन इंतजार किया, बच्चे आ ही नहीं रहे, आ ही नहीं रहे, आ ही नहीं रहे, परेशान हो गया। कितना रेंट दिया मैंने? और, और कोई अल्टरनेटिव यूज है ही नहीं है उसका मेरे पास। एक दोस्त आया, वो बोलता है मुझे पढ़ाना है। मैंने कहा मेरे पास तो है यार प्रेमाइसिस। उसने देखा और उन्होंने कहा कि मैं दो हज़ार रुपये दूँगा रेंट का। क्या ये प्रेमाइसिस मुझे उसको रेंट पर दे देना चाहिए? मैंने लिया कितने में? टेन थाउजेंड। देना कितने में? बता दो सीए लोग, मैं भी तो सुनूं आपका डिसीजन। हाँ जी, देना चाहिए या नहीं?
जितना
पैसे बच्चे ही नहीं आ रहे ना यार। वो बोला टू थाउजेंड दूंगा, ठीक, यस या नो, बात खत्म। हाँ जी सुनो, ये सब छोड़ दो, मेरे, मैंने कहा ना ये सब काम आने वाला है आपका, तो अभी से हो जाए ये फाइनल, वही पढ़ाने वाला हूँ मैं आपको। हाँ जी आंसर, मुझे दो हजार, दो हजार रुपये में देना चाहिए या नहीं?
टेन थाउजेंड
कुछ, कुछ है नहीं है भाई, कोई, कोई घर नहीं बसा सकता वहां, बस सिंपल सी बात है, दो हजार रुपये में देना चाहिए कि नहीं? पक्का? कितने का लॉस? दो हजार का प्रॉफिट है।
नहीं, पर अपन अगर दस हजार में उस रेंट में खरीद तो कोई काम नहीं आ रहा है।
अब, अब देखो, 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 दो, दो एंगल से सोच रहे हो, दोनों एंगल से सोचो। एक मन बोल रहा है आठ हजार का लॉस और एक बोल रहा है दो हजार का प्रॉफिट,
प्रॉफिट नहीं, आठ हजार से लॉस कम हो गया।
प्रॉफिट तो है ही नहीं ना।
सॉरी, दो हजार से आपका लॉस कम हो गया।
से लॉस कम हो
मतलब दो हजार का प्रॉफिट ना। भाई आप नेगेटिव, नेगेटिव सोच ही क्यों रहे हो? मैं कह रहा हूँ इसको पॉजिटिव सोचो ना यार। हम किसी भी चीज को क्यों देंगे रेंट पे, हमके फायदा हो रहा है। अभी कितने का लॉस हो रहा था?
नुकसान ना हो के फायदा हो।
दस हजार।
हाँ तो पैसों का ना जाना भी आने के बराबर ही तो होता है यार। कॉस्ट तो पड़ा होगा, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, तो क्या देना चाहिए कि नहीं? हाँ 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 देना चाहिए। बहुत मुश्किल जाएगा अभी अभी आगे। और एक, और एक क्वेश्चन, फिर मुझे ऐसा पता लग जाएगा कि सो सीए की तरह जवाब देना, आम आदमी की तरह, ठीक। दो बिजनेस है, ए या बी, ए और बी। अब बताना कौन से बिजनेस में पैसा लगाना है। इसमें कितना पैसा लग रहा है आज एक लाख, और इसमें भी कितना लगेगा एक लाख। टोटल बिजनेस जो है पाँच साल ही चलेगा, कोई गोइंग कंसर्न वाला नहीं है। और हर साल इससे आएगा ट्वेंटी फाइव, ऐसा अनुमान है मेरा, पच्चीस पच्चीस हजार रुपए पाँच साल तक, और इससे आएगा चालीस चालीस हजार रुपए पाँच साल तक। दोनों में से किसी एक बिजनेस को सेलेक्ट करना है, सोच समझ के जवाब देना सीए की तरह, कौन सा बिजनेस करना है। हाँ जी आंसर, आंसर चाहिए, मैं बात करने की, मुझे पढ़ाना ही नहीं है अभी, अभी तो मुझे डिस्कस करना है। कौन सा बिजनेस, ए या बी? देखो प्रॉब्लम क्या है आप लोगों के साथ मैं बता रहा हूँ, और अब तो प्रॉब्लम है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन समझते हो ना? टू इंटू टू कितना? ऐसे नहीं, अभी ऑप्शन है।
Four twenty two eleven forty four. आप लोग इतने डेंजर हो मालूम है, टू इंटू टू कितना होता है? पर यार इतना इजी तो हो नहीं सकता। ये दिक्कत है, यही दिक्कत है, और उसकी वजह से हमारा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आंसर कोई भी बता देगा बी, इसमें सीए हो चाहे आम आदमी, क्या फर्क पड़ा है यार। दिक्कत ये है, बस मुझे यही करवाना। बहुत ज्यादा डेंजर कौन से बच्चे हैं मालूम है? वो जो बहुत गहराई से सोचते हैं। यहाँ जो गहराई से सोचेगा ना वो खेल खत्म हो जाएगा, इसलिए बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में जवाब देना। सर ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं, क्योंकि, क्योंकि मुझे ख़त्म करना है इस कोर्स को बहुत जल्दी से जल्दी। अ, टारगेट तो था मेरा कब 29, वो एक्सटेंड हो गया है क्योंकि बीच में छुट्टियाँ भी आएगी, तो 8 मार्च से पहले पहले मुझे ख़त्म करना है, क्योंकि 9 मार्च को मैं कहीं निकल जाऊंगा। 8 मार्च को महाशिवरात्रि, तो उससे पहले ही ख़त्म होगा। ठीक, तो लिखते हैं नाम, फिर बात करते हैं। मैं एक एक चैप्टर का नाम लिखते हैं पहले और पूछते जाता हूँ कि यार कितना कुछ आइडिया है। मतलब मैं मान के चल रहा हूँ एफएम नहीं पढ़ा है, है ना? ठीक, पहला लिखोगे चैप्टर का नाम इन्वेस्टमेंट डिसीजन। इन्वेस्टमेंट डिसीजन, हाँ जी मेरे साथ साथ लिखते जाओगे, नहीं तो सो जाओगे इस चक्कर। Investment decision, multiple choice question आते हैं और आपको अभी कैलकुलेटर चलाना नहीं आता है, उस पर हमको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। सपोज थोड़ा बहुत तो आइडिया होगा, पर मैं देख लेता हूँ कि आइडिया है कि नहीं है कैलकुलेटर का। मान लो कॉस्ट है, ये लिखना नहीं है ना, 500 किसी प्रोडक्ट है, मान लो ये प्रोडक्ट है, इसको मैंने ख़रीदा है 500 रुपये में, ठीक है, और इसको प्रॉफिट जोड़ के बेच देता हूँ, और प्रॉफिट होता है 20% ऑफ सेल्स। तो बताओ सेलिंग प्राइस क्या आएगा? 625। कैसे निकाला? हाँ, M U, M U, M U. अच्छा देख कर आए हो ना, वही मैं चेक कर रहा। ठीक है, तो पहला इन्वेस्टमेंट डिसीजन, अ, बहुत सारी बातें करना क्योंकि ये चैप्टर मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। पहला जो चैप्टर होगा वो हमारा Capital Budgeting होगा, ठीक है। तो ये चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूँ तो इसके मैटर पे मैं अभी बात ना करूँ तो चलेगा। सेकंड लिखोगे कॉस्ट ऑफ कैपिटल।
कॉस्ट ऑफ कैपिटल, हमें बिजनेस करना है, पैसों का अरेंजमेंट तो करना पड़ेगा। बिजनेस कहाँ करना वो इस चैप्टर में पढ़ने वाले, पैसों का अरेंजमेंट तो करना पड़ेगा। अब यार आप बैंक गए, ठीक है, अब आराम से सोच के बताना, एक बैंक ये है, एक बैंक ये है, ये है ए, ये है बी, कितना रुपए उठाना है हमको? एक लाख रुपए। ये बोल रहा है कि दस परसेंट और ये बोल रहा है कि ट्वेल्व परसेंट लगेगा। वो लोग कहाँ से पैसे उठाओगे?
कैसे?
पूरी बात तो सुनो। जो बी बैंक है उसका बैंक मैनेजर बोल रहा है कि भैया हमारे यहाँ प्रोसेसिंग कॉस्ट लगता है। प्रोसेसिंग कॉस्ट समझते हो ना आप? बोले आपका जो एक लाख रुपए इसमें से बीस हजार रुपए तो प्रोसेसिंग कॉस्ट लग जाएगा। सर इसको छोड़ो, तो आंसर ए ही होगा। इसमें बीस हजार रुपए प्रोसेसिंग फीस लगेगा। एक लाख रुपए मिल रहा है, बीस हजार रुपए क्या लगेगा? Processing fees. बताओ कौन से बैंक से लेना चाहिए? आप सोच समझ के बोलो। इसमें बारह परसेंट, इसमें टेन परसेंट, तो दिल कर रहा है टेन परसेंट, पर प्रॉब्लम है प्रोसेसिंग फीस।
प्रोसेस कॉस्ट को क्या फाइनेंस?
हाँ फाइनेंस कॉस्ट बोल दीजिए। हाँ जी, कहाँ से पैसे उठाओगे? इसके लिए चैप्टर पढ़ेंगे कॉस्ट ऑफ कैपिटल। तो इतना आसान नहीं है ये पढ़ना हमको। पॉइंट नंबर थ्री, कैपिटल स्ट्रक्चर। किसी भी कंपनी को पैसों की जरूरत पड़ती है तो पैसों का अरेंजमेंट कहाँ कहाँ से? Equity, preference share capital, debentures. Debentures वालों को तो फिक्स देना पड़ता है, इक्विटी वालों को मतलब कमाएँगे तो देंगे, नहीं कमाएँगे तो नहीं देंगे। अच्छा, आप अगर बनना चाहोगे तो आप मुझे, मुझे पैसे चाहिए। एक मैं ये दे बोल रहा हूँ कि यार देखो आपको फिक्स दूँगा टेन परसेंट, दूसरा मैं बोल रहा हूँ यार कमाऊँगा तो मैं दूँगा, नहीं तो नहीं दूँगा। कौन किस हिसाब से पैसा देना चाहोगे, फिक्स या फिर ऐसा इक्विटी, क्या बनना चाहोगे? हाँ रिस्क तो है ही, कमाऊँगा तो दूँगा, नहीं तो नहीं दूँगा। तो पैसे किससे, आप, आप क्या बनना पसंद करोगे? पक्का? मतलब इक्विटी तो कोई खरीदता नहीं होगा ऐसा है। तो सर
तो ओनरशिप।
ओनरशिप का क्या करोगे?
फाइनेंशियल
हाँ ज़्यादा मिलेगा
ये कब बोली मैं ज़्यादा प्रॉफिट
भाई, ये सब बेसिक चीज़ है। फाइनल में तो फाइनल एक्चुअली मैं, मैं भूल गया, मैं सोच रहा हूँ मुझे फाइनल ही पढ़ाना है आप लोगों को, तो मुझे बस इतना बताओ डेट अच्छा कि इक्विटी? आप, आप क्या बना, मैं कंपनी हूँ, मैं अपनी बात बाद में करूंगा। डेट अच्छा कि इक्विटी?
इन्वेस्ट
हाँ आप अपने एंगल से बताओ, फिर मैं कंपनी के एंगल से बात करूंगा। डेट बर्बाद हो गया तो चला ही नहीं बिजनेस। नहीं ठीक है, आप सही बोल रहे हो। मेरा बस क्वेश्चन ये है कि चलो मैंने डेट से पैसे उठा लिया, क्या मुझे फिक्स देना पड़ेगा? हाँ, और नहीं चला बिजनेस तो, तो भी देना पड़ेगा।
देना पड़ता है चार्ज अगेंस्ट
तो यार तो दिक्कत है फिर तो। और आप क्या बनना पसंद करोगे? <laughs> आप अपने एंगल से बात करो, कंपनी के एंगल से मैं बात करूंगा। डेट या इक्विटी? अच्छा कंपनी के एंगल से बात करूं, डेट अच्छा कि इक्विटी? कंपनी के लिए डेट अच्छा या इक्विटी? अब <laughs> सोच समझ के नहीं यार, ऐसे इसमें मजा नहीं आता है। मतलब मुझे बिल्कुल जो आंसर चाह रहा हूँ ना वो आंसर नहीं मिल पा रहा। आंसर ऐसा होना चाहिए, आंसर सुनना ध्यान से, वही मैं यहाँ पढ़ाने वाला हूँ। अगर मैं डेट से पैसा लेता हूँ तो एक लाख रुपए लिया मान लो, दस परसेंट ब्याज है, तो मुझे देना कितना पड़ेगा? दस हज़ार। एक लाख पे दस परसेंट दस हज़ार। अब मैं सोच रहा हूँ कमाता हूँ, मान लो पहले साल मैंने, अ, दो लाख रुपए कमाया, कितना देना पड़ेगा? दस हज़ार। तीन लाख कमाया, कितना देना पड़ेगा? दस। चार लाख कमाया, कितना देना? दस। लेकिन अगर मैं इक्विटी से पैसा लेता हूँ तो जितना कमाऊंगा देना पड़ेगा, कमाऊंगा देना पड़ेगा। क्या अच्छा? डेट। सोचो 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 ना यार, थोड़ा सा सोचो, दिमाग चलो। कमाते जाऊंगा पर देना तो दस हजार ही है भाई। डेट अच्छा, डेट अच्छा, पर नहीं कमाया तो, तो देना ही पड़ेगा।
तो भी तो भी देना पड़ता है।
उस कंडीशन में अगर नहीं कमाऊंगा तो इक्विटी। तो आपका आंसर है ना सर, अगर आप में दम है, होना चाहिए था, अगर आप में दम है तो डेट से लो पैसा, खूब कमाओ, उतना ही देना पड़ेगा। और लग रहा है कि उतना नहीं कमा पाओगे तो डिपेंड करता है रिस्क लेना चाहते हो कि नहीं लेना चाहते हो। खैर अंदर बहुत कुछ है समझने के लिए। आगे वो ये एक टाइम पास लेवरेज।
लेवरेज क्या है? <laughs> मत बताओ, मैं, मैं बता देता हूँ। ये बॉक्स है। लीवरेज कभी नाम सुना? लीवर, लीवर नाम सुना है? हर बात क्या लफ्जों में कहना जरूरी है? नहीं। <laughs> अब सुनो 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 सुनो, मान लो ये 500 केजी का बॉक्स है, उसको मूव करने की कोशिश कर रहे हो ना अपने हाथ से, तो मूव नहीं हो रहा, लेकिन ना होगा क्या, ये लो यहाँ एक पत्थर लगा और एक यहाँ डंडा लगाया, जैसे यहाँ प्रेस करूँगा तो क्या ये मूवमेंट हो जाएगा? यस, यही फिजिक्स पढ़ा है ना, हाँ, तो वही मैं पढ़ाऊँगा यहाँ फिजिक्स, ठीक है। लेवरेज में वही पढ़ाओगे, वो डी ओ एल और D F L, degree of operate, E B I T, वो फॉर्मूले से क्या होगा, फाइनल में फंसोगे। फाइनल में मैं बहुत जोरदार उड़ाता हूँ, तो सुन लो अभी भी हमको यहाँ बहुत ढंग से पढ़ना पड़ेगा। अच्छा टॉपिक है, है नहीं है दो ज़्यादा, दो तीन क्लास का, दो तीन क्लास में खत्म, दो क्लास में खत्म हो जाता है ये, पर कॉन्सेप्चुअल है। Five, working capital management, working capital management, working capital समझते हो? हाँ, एक्चुअली देखो ना यार, हम पढ़ क्या रहे हैं, पूरा फाइनेंशियल मैनेजमेंट क्या है। पहला वही जो बोल रहे थे, पैसा कहाँ इन्वेस्टमेंट करना है, फाइनल हो गए हैं कि इन्वेस्टमेंट कहाँ करना है। अब सवाल यह है कि पैसा तो पैसे अरेंज तो करना पड़ेगा, अब अरेंज कहाँ से करना, कैपिटल अरेंज करना पड़ेगा, और कैपिटल कहाँ से अरेंज करना हमको ये देखना पड़ेगा कॉस्ट क्या पड़ रहा है, जिसका कॉस्ट कम पड़ेगा वहाँ से हम अरेंज करेंगे। अब दूसरा है यार डेट या इक्विटी, ठीक है, और ये तो कुछ और ही है, ठीक है, ये तो आपका पढ़ा हुआ है, तो ज्यादा डिटेल क्या बात करूँ, मैं चैप्टर के साथ में डिस्कस करूँ। वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट क्या है, प्रॉब्लम क्या है एक्चुअली ना, मान लो आप बिजनेस कर रहे हो तो दिक्कत क्या है कि आप बिल्डिंग खरीद लिए, बहुत अच्छी बात है, एसी लगा लिया, ठीक है, मतलब यार ऑफिस आप, आप तो सीए लोग हो यार, तो ऑफिस ऐसा लगेगा ऑफिस बहुत अच्छा सा बना लिया आपने, बहुत अच्छा सा ऑफिस सब कुछ है, अब दिक्कत है प्रिंटर में इंक नहीं है। <laughs> तो आप कितना भी अच्छा बना लो यार, बिना वर्किंग कैपिटल के काम हो नहीं सकता। इसमें बैंक ओवरड्राफ्ट वगैरह आएगा, बैंक ओवरड्राफ्ट सबको समझता है, क्या होता है बैंक ओवरड्राफ्ट?
मतलब बैंक में जितना पैसा जमा है निकाल सकते हैं।
भी लिमिट रहती है।
हाँ मैं तैयार हूँ, मैं चलूँ बैंक एटीएम।
नहीं।
करंट अकाउंट है मेरा, करंट अकाउंट है मेरा। नहीं जाऊँगा बैंक से बात करूँगा तब, या फिर करंट अकाउंट ओपन करवा लो और जाकर नहीं होगा, है ना? हाँ ठीक है, समझदार बच्ची हो यार। ठीक है, खैर ये वहाँ बात करेंगे। सर और कौन सा चैप्टर है? एक आपका सबसे अच्छा चैप्टर डिविडेंड। डिविडेंड शेयर होल्डर को कितना देना है ये कौन डिसाइड करता है? मुकेश अंबानी की बात करते हैं, रिलायंस कंपनी। रिलायंस कंपनी अपने शेयर होल्डर को डिविडेंड देना चाहता है, कौन डिसाइड करता है? ऐसे ऐसे समझ में आएगा, यहाँ लिखूँगा ना फिगर तब समझ में आएगा। एक कंपनी है ए, एक लाख रुपए कमाया भाई, एक लाख रुपए, और एक लाख रुपए डिविडेंड दे देता है, उसकी ये पॉलिसी है, जितना कमाओ सब शेयर होल्डर का, शेयर होल्डर खुश तो हम खुश। और दूसरा है, दूसरी कंपनी एक लाख रुपए कमाकर सिर्फ पचास हजार रुपए ही डिविडेंड देती है, बोले पचास हजार रुपए बचाएँगे ना यार, तो आप ही लोगों के लिए उसका कहीं इन्वेस्ट करेंगे, कुछ कमाएँगे। आप कौन सी कंपनी के शेयर होल्डर बनना पसंद करोगे? मतलब पैसे नहीं चाहिए, ये तो एक लाख रुपए दे रहा है, मतलब बचाना अच्छा है कि नहीं? पक्का ना? चलो तो सी कंपनी एक लाख रुपए कमाई, बोलते नहीं देते डिविडेंड, खुश, बचा रहा है।
कुछ तो दे।
<laughs> ये शब्द है ना, कुछ तो दे, ये कुछ बड़ा मुश्किल काम है। <laughs> मतलब इसके लिए चैप्टर पढ़ना पड़ेगा डिविडेंड डिसीजन। क्या मुकेश अंबानी खुद डिसाइड करता है कि कितना डिविडेंड देना है? कौन डिसाइड करता है? मतलब आप, आप ही तो डिसाइड करोगे भाई, कौन करेगा? आप ही तो बोर्ड में रहोगे कि शेयर होल्डर डिसाइड करते हैं, बस और कुछ नहीं। जैसे आप शेयर होल्डर हो, आप बैठे हो, मीटिंग चल रही है, एजीएम एजीएम समझते हो ना, thank God thank God. अब आप बैठे हो, मैं हूँ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, डायरेक्टर मैं प्रपोज, प्रपोज शब्द सुना है ना आपने? हाँ, तो मैंने प्रपोज किया डिविडेंड कि देखो हम ना जो डिविडेंड कमा रहा है उसका फिफ्टी परसेंट डिविडेंड देंगे। सिर्फ प्रपोज करने से काम चल जाता है क्या? डिक्लेयर्ड कौन करता है? मैं लॉ में घुस रहा हूँ पर जरूरी है, डिक्लेयर्ड तो बोर्ड ही करेगा यार, तो फिर प्रपोज ही क्यों कर रहा?
तो व्यू जानने का।
मतलब अप्रूवल, अप्रूवल अच्छा शब्द है अप्रूवल। अप्रूवल कैसे देते हैं शेयर होल्डर?
आप शेयर होल्डर ना, दोनों हाँ यही तो सुनना चाहता हूँ, रिजोल्यूशन पास करना पड़ता है। यार आप लॉ की लैंग्वेज क्यों यूज नहीं कर रहे हो? रिजोल्यूशन पास करना होता है, मतलब वोटिंग होती है, उसके हिसाब से फिर फाइनल होता है। पर सबसे इंपॉर्टेंट क्या है वो तो वो मैं बात नहीं करूँगा उस मैटर पे। क्या रिजोल्यूशन जनरली पास हो जाता होगा? मतलब क्या शेयर होल्डर हाँ बोल ही देते होगे? चलो मैं मुकेश अंबानी, यूट्यूब में जाएगा ना, दिक्कत ये है। <laughs> मैं मुकेश अंबानी, ठीक है। आ, अच्छा रिलायंस किसकी कंपनी है? मक-, मतलब मुकेश अंबानी बोल दूँ? लोग तो शेयर होल्डर की बोलते हैं, हमने तो बचपन में शेयर होल्डर की कंपनी ऐसा सुना था, तो उसको मुकेश अंबानी की कंपनी क्यों बोलते हैं? परसेंटेज ज़्यादा है, मतलब फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा है। गुड गुड गुड। मैं मुकेश अंबानी, मैंने कहा कि मैं डिविडेंड देना चाहता हूँ फिफ्टी परसेंट, क्या आप लोग तैयार हो? आप लोग मतलब किसकी बात कर रहा हो? फिर मुकेश अंबानी इधर जाके बैठेगा, कहेगा हाँ मैं तैयार हूँ। नहीं नहीं, वो मतलब वो शेयर होल्डर नहीं है, है ना यार? छोड़ो यार। ये बात है। हमारा काम है कि मुकेश अंबानी को सलाह देना कि कितना डिविडेंड देना है, और उसके लिए बड़े-बड़े विद्वान लोग आएँगे, वॉल्टर्स, गॉर्डन्स, एम एम, बड़े-बड़े लोग आएँगे, वो वहाँ डिस्कस करेंगे। एंड लास्ट टॉपिक आपका बस इतना सही है, रेशियो एनालिसिस। रेशियो तो ट्वेल्थ में पढ़ा है, जरा मैं भी तो पूछूँ। मालूम है ये ना, पता नहीं यार आईसीएआई का मुझको समझ में नहीं आता। फाइनल वाले बच्चे रोते हैं कि सर हमने इंटर पढ़ा, रेशियो भी पढ़ा, बहुत अच्छी बात है, फाइनल में रेशियो है ही नहीं, एक क्वेश्चन चिपकाता है। क्यों चिपकाता है भाई, मुझे समझ में नहीं आया आज तक। आईसी तो अब देखोगे ना, बुक देखोगे सर, कहोगे सर ये क्या पागलपन है। हमारे हम कोई भी टीचर रेशियो नहीं पढ़ाता है और ये रेशियो का एक क्वेश्चन वहाँ चिपका देता है। उनको ऐसा लगता है कि देखते हैं, टेस्ट करके देख रहे हैं बच्चे इंटर पास होकर आए हैं कि नहीं। <laughs> सीरियसली बता रहा हूँ, ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक, बच्चे परेशान हैं, बोलते सर पूरा इंटर अब हमको तो पता नहीं, भूल गया सब कुछ। इसको भूल नहीं सकते आप, है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, रेशियो के क्वेश्चन आ रहे हैं। अच्छा, सबसे बड़ी बात है कि रेशियो, करंट रेशियो सुना है आपने? चलो नहीं सुना है तो भी कोई बात नहीं। Current asset divided by current liability. अगर करंट लायबिलिटी है एक लाख और करंट एसेट है पाँच लाख, तो रेशियो क्या हो गया? फाइव इज टू वन। क्या कहना चाहता है ये रेशियो? जितनी लायबिलिटी है उससे पाँच गुना ज्यादा हमारे पास एसेट्स है, तो ये अच्छा है कि बुरा? अच्छा है। और अगर वन इज टू वन है तो ठीक है भाई, जितना देना उतना हमारे पास आने वाला है ना यार। अच्छा सिक्स इज टू वन है तो <laughs> ये टू इज टू वन का क्या चक्कर है? हाँ, मतलब इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए।
रिक्वायरमेंट ऐसा है।
मेरा, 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 मेरा क्वेश्चन पहला, आपने क्या बोला? टू इज टू, इससे ज्यादा हो सकता है, चलेगा पक्का ना? आपके पास एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है यार, करंट रेशियो में, ये करंट एसेट्स में क्या क्या आता है पता है? डेटर्स हो गए, बिल्स रिसीवेबल हो गए, स्टॉक्स हो गए। मैं स्टॉक्स की बात, मैं डेटर्स वेटर्स की बात नहीं, मैं स्टॉक्स की बात कर रहा हूँ। सुनना ध्यान से, जितना मुझे देना है, जितना लायबिलिटी है क्रेडिट, उससे पांच गुना ज्यादा मेरे पास स्टॉक्स। ये पागलपन नहीं है, दुकान में माल भरे जा रहे हो, भरे जा रहे हो, भरे जा रहे हो, पैसा बिक हरा नहीं, क्या आपका पैसा ब्लॉक हो रहा है? हाँ, जबरदस्ती पैसा ब्लॉक हो रहा है। बोलो क्या रेशियो सिक्स इज टू वन और अच्छा? नहीं भाई नहीं, टू इज टू वन का मतलब ही नहीं समझे आप। टू इज टू वन का मतलब है ना इससे कम ना इससे ज्यादा। तो रेशियो में सीए लोग करते क्या है आपको पता है? ये आपके पास एक स्टेटमेंट है। हम आ, आप अपने ऑफिस में बैठोगे ना, आप डॉक्टर हो यार, आप क्या करोगे मालूम है? आप कभी अपने रिपोर्ट ब्लड टेस्ट वगैरह करवाए, उसमें हीमोग्लोबिन लिखा रहता है, डॉक्टर उसको देखता बोलते यार ये तो कम है, ये इसका ट्रीटमेंट ये होगा, ये ज़्यादा है। तो रेशियो में आपको क्या लग रहा है, ये फॉर्मूले वॉर्मूले कुछ काम नहीं आने वाला है। फ्यूचर में ये रेशियो की एक लिस्ट दे दी जाएगी और आप देखोगे आपका क्लाइंट है, मैं आपका क्लाइंट हूँ, आपने देखा अच्छा रेशियो सिक्स इज टू वन, क्या कर रहे हो भाई? सिर्फ रेशियो देखकर बताओ ना कि क्या कर रहे हो। आप बताओ कि यार निकालो करंट एसेट, इतना क्यों माल भर के रखे हो? किसी का रेशियो दिखा वन इज टू वन, भाई थोड़ा सा करंट एसेट बढ़ाइए। इट मीन्स इसमें एक रेशियो की बात करूं, ऐसे जमाने भर के रेशियो है और आप सिर्फ देखकर बता सकते हो कि कंपनी की क्या कंडीशन है, वो पढ़ो और आप बताओ कि इस रेशियो में ये जरूरत है, इस रेशियो में ये जरूरत है, तब पढ़ने का मजा है, नहीं तो फिर तो फॉर्मूले से तो हो ही रहा है। ठीक है, हम स्टार्ट कहाँ से करेंगे? बस इतना ही है, स्टार्ट कर रहे हैं इन्वेस्टमेंट डिसीजन। तो लिखोगे फर्स्ट चैप्टर इन्वेस्टमेंट डिसीजन। आज कैलकुलेटर लगेगा और आज मैं देखूंगा कि कितना नॉलेज है कैलकुलेटर। इन्वेस्टमेंट डिसीजन ये स्टार्ट किया है या फिर पहले कभी पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, कुछ भी पत, आइडिया नहीं है ना आपको? ठीक है, ट्वेल्थ में पढ़ा था क्या? इसमें आपको पढ़ना है बेसिक्स।
दूसरा रिप्लेसमेंट डिसीजन, और तीसरा है कैपिटल राशनिंग। ठीक, और भी बहुत कुछ हुआ करता था, सब खत्म हो चुका है। ठीक है, इतना ही आपका Capital Budgeting. बहुत कुछ था, बहुत कुछ था, सब खत्म, बस इतना सा पढ़ना है, खत्म करना। रिप्लेसमेंट डिसीजन फाइनल में भी है, यहाँ भी है। तो ये वाला टॉपिक जो है ना, यहाँ फाइनल में भी पढ़ना। फाइनल में किस नाम से? एडवांस Capital Budgeting. आपका सिंपल है। तो पहले लिखोगे बेसिक्स। अब स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग। बेसिक्स हम क्या करने वाले हैं, बहुत टाइम पास नहीं करूँगा क्योंकि समय कम है ना, उसके हिसाब से। सर हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट प्रपोजल, उसका हम करने वाले इवैल्यूएशन, उसके लिए जो टेक्निक्स यूज होती है उसका नाम है Capital Budgeting. इसी तरह से बनाना नोट्स। और Capital Budgeting में जो टेक्निक्स हैं उसको दो पार्ट में बांटा है। पहले नोट कर लीजिए फिर मैं समझा दूँ। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, याद रखना कि जो भी लिखवा रहा हूँ ना सब काम की चीज़। एक है नॉन डीसीएफ टेक्निक। डीसीएफ समझते हो? Non discounting cash flow techniques, और ये आ जाएगा डीसीएफ टेक्निक। इसके अंदर फर्स्ट पेबैक पीरियड। सर ये कुछ समझ में नहीं आ रहा अभी, अभी कुछ समझाया नहीं है ना। पेबैक पीरियड, दूसरा ARR, accounting rate of return.
इसको प्यार से ए आर आर बोलते हैं। याद रखना ए आर आर शब्द ही दे देता है आपके एग्जाम में, ए आर आर लिखा आएगा। और इधर टोटल मिलाकर हमको चार टेक्निक्स पढ़ना है। First discounting payback period, second net present value, जिसको एनपीवी बोलते हैं, नेट प्रेजेंट वैल्यू, एनपीवी नाम सुना है? नहीं सर, नेट प्रेजेंट वैल्यू। आगे लिखोगे प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स, जिसको प्यार से मतलब पहले पढ़ा हुआ है यही, and last IRR, internal rate of return. अच्छा हाँ, तो आईआरआर, आईआरआर सर ये क्या चीज़ है, डिस्काउंटिंग, नॉन डिस्काउंटिंग, ये सब कुछ ये समझा रहा हूँ। यहाँ तक हो गया आपका। फर्स्ट लिखिए पे बैक पीरियड, फर्स्ट लिखोगे पे बैक पीरियड। इसके क्वेश्चन आते हैं और ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं। ओके सर, अब आपका कैलकुलेटर वाला काम स्टार्ट। अभी कुछ लिखवाऊँगा नहीं, सिर्फ पहले समझेंगे पे बैक पीरियड। लिखोगे एग्जाम्पल, अभी कुछ नहीं लिखवाऊँगा, पहले समझेंगे फिर खुद की लैंग्वेज बनाएँगे हम। दो प्रोजेक्ट है ए और बी, देखो मेरे साथ साथ ये लिखना है, ये सब काम आएगा एग्जाम्पल्स। कॉस्ट।
आज इसमें पैसा लगाऊँगा तो एक लाख रुपए लग रहा है और इसमें लग रहा है एक लाख बीस हजार। ठीक है, हर साल पैसा आएगा, जो पैसा आएगा उसको हम कैश इनफ्लोज बोलते हैं। कितने साल का प्रोजेक्ट है? पाँच साल। एक, दो, तीन, चार, पाँच। और सर इसमें हर साल कितना आएगा? पच्चीस हजार रुपये, पच्चीस हजार रुपये, पच्चीस हजार हर साल। और इसमें हर साल आएगा चालीस हजार रुपये, चालीस और चालीस हजार। कौन सा प्रोजेक्ट करना चाहिए, ए या बी? वजह, which project should be accepted. पहला क्वेश्चन, जवाब देना सोच समझ। पैसा कब लगा रहे हो? हम्म, पैसा आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो ना यार बिजनेस में, कब कर रहे हो? आज। आज हमको मालूम है एक लाख रुपए लगेगा। ये कब आने वाला है? पक्का पक्का आएगा? एक साल बाद आएगा ना। सुनो ना भाई, आप नहीं समझ रहे कि हम कर क्या रहे हैं। मुझे ये डिसाइड करना है कि बिजनेस में पैसा लगाना है तो किस बिजनेस में पैसा लगाना। ये तो आज लगा रहे हैं, ये तो हमको मालूम है, पर ये पैसा कब आने वाला है? फ्यूचर में। क्या फ्यूचर में कितना आने वाला अनुमान लगा सकते हो? पक्का किसी भी चीज का अनुमान लगाया जा सकता है क्या? कैसे लगाते हैं एस्टिमेशन? CA इंटर का रिजल्ट आने वाले अटेम्प्ट में अस्सी परसेंट आएगा। बोलो मैं सही कि गलत? गलत। वाह, मतलब आ, आपको पता है कि क्या होने वाला, हर चीज पता होती है। मैंने आपको पता नहीं बेसिक क्लास में बताया हूँ कि नहीं, पर मैं कहता हूँ किसी बच्चे का नाइ-, नाइन्थ क्लास में एटी परसेंट है, टेंथ में एटी टू परसेंट है सर, इलेवेंथ में एटी वन परसेंट है, ट्वेल्थ का अभी अभी एग्जाम दिया है और मेरा अनुमान है कि उसका थर्टी थ्री परसेंट आएगा। बोलो मैं सही कि गलत? गलत। क्या आपको कहीं ना कहीं अनुमान पता लग जाता है? कहाँ से पता लगता है? पास्ट का। तो ये भी कहाँ से पता लग रहा होगा? पास्ट से। क्या पक्का ऐसा होगा?
नहीं।
पक्का नहीं बोल सकते, इसमें डेविएशन हो सकता है। उसके लिए एक टॉपिक होता है स्टैंडर्ड डेविएशन।
जो हट गया है, ठीक, फाइनल में पढ़ना है आपको, ठीक है। तो अनुमान लगाया जा सकता है। अब सवाल है कि कौन सा प्रोजेक्ट करें। बस ये है कि अगर मैं कहता हूँ आम आदमी नहीं पढ़ा हमने कि मैंने क्या पढ़ाया था आपको यूट्यूब में, सब भूल जाइए। आपको कैसे पता लग रहा है कि बी, अगर आप पहली बार देखकर बी बोल रहे हैं तो वजह क्या है बी बोलने की? एक सिंपल सी मुझे वजह बताओ। अगर आप होते तो आप क्या सोचते? पहला तो कितने दिनों में रिकवर हो जाए, पर इसके अलावा और कोई दूसरा आंसर? पैसा कितना लग रहा है? एक लाख। टोटल मिलाकर कितना आ रहा है? टोटल मिलाकर एक लाख पच्चीस हजार, तो एक्स्ट्रा कितना? पच्चीस। इसमें टोटल मिलाकर कितना आ रहा है? दो लाख एक बीस अस्सी। इसमें डिफरेंस कितना आया और इसमें डिफरेंस कितना? अस्सी हजार। उस डिफरेंस का मालूम है क्या नाम है? सबसे ज्यादा, अगर मैं मेरी बात समझना, Capital Budgeting में जो क्वेश्चंस है ना, उसमें 99% क्वेश्चन में ये डिफरेंस ही निकाला जाता है और उस डिफरेंस का नाम है एनपीवी। बस उसका प्रेजेंट वैल्यू नहीं किया हूं मैंने। तो अगर मैं कहूं ये आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट मेथड है, यस, 99% क्वेश्चन यहीं से आते हैं। तो प्लीज एनपीवी हमको ढंग से करना है, इंपॉर्टेंट। हालांकि अभी हम एनपीवी पे पहुंचे नहीं हैं, अभी बिल्कुल बेसिक सी बात करें। हम्म, चलो बताओ, पैसा कितना जा रहा है आज? हर साल कितना आ रहा है? ये जो एक लाख रुपए जा रहा है, ये मेरा कितने साल में रिकवर हो जाए? ये पैसा कितने साल में जमा हो जाएगा? पच्चीस प्लस पच्चीस, चार साल में। और ये पैसा कितने साल में जमा? तीन ही साल में। तो क्या चाहते हो कि पैसा जल्दी रिकवर हो कि देर से? जल्दी। उसी का नाम है pay back period. Pay back period कुछ नहीं है। तो पे बैक पीरियड में डिसीजन कैसे लोगे? Multiple choice question, pay back period में अर्लियर इज बेटर या फिर लोअर इज बेटर या higher is better? Earlier, lower, pay back period कम होना चाहिए। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ सकता। तो निकाले पे बैक पीरियड, चलो निकालो। आईसीएआई ने इसका फॉर्मूला दे रखा है, क्या दिया मालूम है? एक लाख डिवाइडेड बाय पच्चीस हजार। आश्चर्य होगा, चार ही आएगा आंसर। और यहाँ एक बीस डिवाइडेड बाय चालीस हजार, आंसर कितना आएगा? तीन। वैसे भी आ रहा था हमारा। चलो तो लिखोगे calculation of pay back period. अभी कुछ लिखवाया नहीं है थियरी, वो बाद में लिखेंगे। सबसे पहले एग्जाम्पल से सब समझ लेते हैं। पहला क्या निकाल रहे हैं हम? पे बैक पीरियड। और पे बैक पीरियड का फॉर्मूला बोलो, फॉर्मूला चाहिए मुझे। Investment amount divided by cash inflows. Investment amount को इनिशियल इन्वेस्टमेंट नाम देता है। इनिशियल का मतलब स्टार्टिंग। तो फॉर्मूला लिख देता हूं, हालांकि हम फॉर्मूले का बहुत कम यूज करेंगे। Initial investment divided by Annual cash inflows. Project A का बताओगे कितना पैसा लग रहा है? एक लाख। हर साल कितना आएगा? पच्चीस हजार। आंसर चार साल। प्रोजेक्ट बी एक बीस चालीस, कितना? कौन सा वाला अच्छा है? तीन। ठीक। देखो पूरे एफएम में मैं कहीं भी फॉर्मूला अब कहोगे सर ये फॉर्मूला रट रहा है घर में जाके कि इनिशियल इन्वेस्ट, तो फिर तो शर्म आनी चाहिए, ठीक है। कुछ या सर फॉर्मूला लिखना जरूरी है कि बिल्कुल नहीं? नहीं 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 लिखना, जहां प्रेजेंटेशन वो मैं करवाऊंगा ना यार, ठीक, वो मेरी ड्यूटी है। अब बहुत सारे बच्चे हैं जो मुझे आरटीआई का कॉपी पहुंचाते हैं, मैं दिखाता हूँ उसमें कि देखो क्या क्या होता है करके। आप चिंता मत करो, मुझे आरटीआई से जो आंसर शीट है ना वो बुलवाया है उन्होंने, उन्होंने बताया कि देखो ना सर ये ये पेपर है, उसमें बताऊंगा कि कैसे चेकिंग होती है करके, ठीक है। यहाँ तक ठीक है? क्या स्टेप मार्किंग है? हाँ मैं बताऊंगा ना। चलो अब चैलेंज वाला क्वेश्चन दो, अब आपका नंबर है एग्जाम्पल नंबर टू, जो पहले बताएगा उसको पार्टी, ठीक है। अब, अब टारगेट सुनो क्या है। मेरी कोशिश रहेगी कि मैं ऐसे एग्जाम्पल लिखूं जो आपसे ना बने तो मेरी जीत, और आपसे बन गया तो आपकी जीत। अब तो अब यही होगा, ठीक है। कॉस्ट एक लाख पच्चीस, cash inflows one two three four five, पहले साल आएगा तीस हज़ार, फिर आएगा तीस हज़ार, फिर आएगा तीस हज़ार, फिर आएगा तीस हज़ार और फिर आएगा तीस हज़ार, और pay back period question mark. Answer कितना <laughs> बोलोगे यार आंसर? Four point one six seven ले लूं ईयर्स। मुझे इतना भर बता दो, डर क्यों रहे हो? <laughs> Four point one six seven years. अब देखो यार मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में क्या है भाई साहब, एक तो वो ये दे देगा, दूसरा क्या दिक्कत होगा मैं बता रहा हूँ क्योंकि मुझे मालूम है एमसीक्यूज। वो मंथ देगा, फोर ईयर इतना मंथ, फोर ईयर इतना मंथ, फोर ईयर, तो मंथ में बताओ फोर ईयर कितना मंथ?
ये कैसे आया मालूम है ना? एक पच्चीस डिवाइडेड बाय तीस हजार, एक लाख टू मंथ्स पक्का। तो ये आ गया। अब मंथ में मुझे बता दोगे? Four year and two month. ये टू मंथ्स कैसे आया बेटे? Point one six seven years मतलब कितना मंथ? कॉस्ट पढ़ते हो ना, मतलब मिनट्स में बोलो नब्बे मिनट, आवर्स में बोल सकते हो एक घंटा तीस मिनट। हे भगवान, ये बोलो ये एक घंटा, ये डेढ़ घंटा ना? अच्छा ये डेढ़ घंटा, ये डेढ़ घंटा नहीं है। हे भगवान, सो, अच्छा सोच के बताओ डेढ़ घंटा कौन सा है इसमें? हाँ बेटे, ये इसको क्या पढ़ूं? डेढ़ घंटा नहीं बोल सकते इसको,
नहीं।
सीरियसली इसको डेढ़ घंटा नहीं बोलेंगे। वन पॉइंट फाइव आवर्स, इसको डेढ़ महीना बोल सकते हैं कि नहीं?
नहीं। सबका अलग अलग होता है ना उसमें, अ,
ये क्या पचास मिनट है?
नहीं।
ये पक्का ना? ये आधा घंटा सही बोल रहे थे ना, आधा घंटा है ना भाई। ये आधा घंटा क्यों नहीं है मुझे ये समझ में नहीं यार, है ना? हाँ हाँ बोलो, तो ये कितना है?
एक घंटा
ये डेढ़, ये आधा घंटा और ये एक घंटा पचास मिनट, ये डेढ़ घंटा,
डेढ़ नहीं है।
ठीक है। इस भूल जाओ इसको, ये सब बेकार, ये हमारे काम की चीज है, ये हमारे काम। तो आपका सही जवाब था, <laughs> बाकी लोगों का भी था, जवाब नहीं दिया, कोई बात नहीं। अगला एग्जाम्पल देखो, जब तक मैं आपको एक्सपर्ट नहीं करूंगा मैं आगे नहीं बढ़ने वाला। एग्जाम्पल सर ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि हाँ भाई आते हैं। एक लाख पच्चीस cash in first year, second year, third year, fifth year, forty thousand, fifty thousand, ten thousand, twenty five thousand and twenty thousand. Pay back period question mark.
हम्म, देखो तो कितना दिमाग चलता है। 4.310, चार साल। 4.310 के पीछे क्या ये कब आने वाला है? कि पास्ट का है? ये पास्ट का है कि फ्यूचर का है? फ्यूचर का है ना सर, क्या टाइम पास कर रहे हो आप? ठीक है, ये फ्यूचर का है। अब यार दिमाग दो तरह से चल सकता है, मैं बता रहा हूँ ना क्या क्या दिमाग चल सकता है। पहला ये चल सकता है यार इसमें तो फॉर्मूला लगेगा नहीं, तो इसको एवरेज कर लेना। एक ये भी चल सकता ना यार, क्यों ना एवरेज कर लिया जाए। पर <laughs> मैं समझ गया था, पर एवरेज करे क्यों यार? क्योंकि मैं बता रहा हूँ कि पहले साल चालीस हजार आएगा, दूसरे साल पचास हजार आएगा, तीसरे साल दस हजार आएगा, फिर हम एवरेज नहीं करेंगे, एवरेज की जरूरत ही नहीं है। और पहले भी हम कोई फॉर्मूला यूज ही नहीं कर रहे थे, ये तो इंस्टीट्यूट बोलता था यूज करो यूज करो, तो हमने कर लिया। बाकी कॉमन सेंस तो यही है, पच्चीस प्लस पच्चीस प्लस पच्चीस प्लस पच्चीस। बस यहाँ दिक्कत है, क्या यहाँ हम फॉर्मूला यूज कर सकते हैं? नहीं कर सकते। तो फिर हमको ऐसे अलग-अलग करना पड़ेगा, क्यूमुलेटिव करना पड़ेगा, और करने पे चार साल में हमारा पैसा रिकवर हो रहा है। तो सर इसका प्रेजेंटेशन कैसे करेंगे वो मैं बता दे रहा हूँ मेरे साथ साथ। देखोगे पे बैक पीरियड, सर ये एसी ऐसे ही चलेगा कि हाँ जी, ऑप्शन नहीं है आपके पास। <laughs> पहला तो ईयर लिख देंगे, ठीक है सर, ईयर हो जाएगा, फिर सर कैश फ्लो हो जाएगा, ठीक है, और फिर क्यूमुलेटिव जोड़ जोड़ के कर लेंगे, Year cash flow, cumulative cash flows. बोलो पहले साल कितना आया? चालीस हज़ार, तो जेब में कितना रखा हमने? चालीस। दूसरे साल कितना आया? पचास, तो टोटल कितना हो गया? नब्बे हज़ार। बताओ सर ये बच्चों वाला काम है क्या? हाँ बेटे हाँ। फिर कितना आ गया? तो टोटल कितना हो गया? और फिर कितना आ गया? पच्चीस हज़ार, तो टोटल कितना हो गया? तो पे बैक पीरियड कितना आ गया? चार साल, खत्म।
यही सब्जेक्ट है, मैं ये भी नहीं बोल सकता कि जो एग्जाम्पशन दिलवाए। पचासी का है चार साल। अब बना लोगे, हो जाए, यहाँ तक हो गया ना। अब फिर चैलेंज वाला क्वेश्चन, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट एक lakh, cash flow first year में आएगा चालीस, सेकेंड ईयर में आएगा पचास हज़ार, थर्ड ईयर में आएगा दस हज़ार, फोर्थ ईयर में आएगा फोर्टी फाइव थाउजेंड और फिफ्थ ईयर में आएगा thirty thousand. Pay back period question mark. दिमाग ये समथिंग का इश्यू है ना यार, वही चाहिए मुझे। आपको टाइम दिया, एक आंसर आ चुका है, गलत आंसर आने पे सौ रुपये फाइन है। हाँ हिम्मत से बोलना, थ्री इयर्स। अपना एक काम करो ना, मुझे मंथ्स में मत बताओ, मुझे ईयर्स में बता दो। थ्री पॉइंट कुछ ईयर्स ऐसा भी बताओगे तो भी चल जाएगा। सर थ्री ईयर फाइव मंथ लिखिए ना आप, थ्री ईयर्स फाइव मंथ, एक आंसर और शायद, ठीक है शायद, ठीक है सेकंड, सोचो समझो, थ्री पॉइंट मंथ, कोई बात नहीं, मैं मंथ, ठीक है ठीक है चलो, थ्री या फाइव मंथ्स पक्का। अब देखते, चलो भाई कितने साल बिजनेस करना हमको? पाँच साल। तो शुरू में चार साल तक, सॉरी तीन साल तक कितना आ रहा है? तो चालीस, पचास और एक लाख। तो यहाँ तो कितना आ गया? एक लाख। कितना साल पूरा हो चुका है? तीन साल।
अब ये चलेगा मेरा कौन सा ईयर? फोर्थ। कितना चाहिए और? बीस हजार और चाहिए, पर आ कितना रहा है टोटल? तो फोर्टी फाइव थाउजेंड कमा सकते अगर हम बारह महीने काम करें तो, पर बारह महीने काम ही नहीं करना हमको, तो बीस हजार है। तो बीस हजार के लिए कितने महीने काम करना पड़ेगा? हाँ, फाइव मंथ ले सकते। कैसे करेंगे? यूनिटरी मेथड। मतलब आप ये कह रहे हो कि सर हम वन मंथ का निकाल ले रहे हैं, वन मंथ का तो ये है पर्टिकुलर, वन मंथ का निकाल लेते हैं और उसके बाद काम कर लेते हैं। जैसे भी आप काम करो, यहीं फंसे बस ये बता दिया ना तो टेंशन खत्म हो जाएगा। फिर से जो मैं, जो मेरा प्रॉब्लम है वो समझने की कोशिश करो। फोर्टी फाइव थाउजेंड कितने महीने में आ रहा है? बारह महीने में। जबकि मुझे बारह महीने का, मुझे पैंतालीस हजार चाहिए ही नहीं, मुझे सिर्फ चाहिए ट्वेंटी थाउजेंड। तो ट्वेंटी थाउजेंड के लिए मुझे कितने मंथ में आएगा? बारह से तो कम ही लगेगा यार, पर वही तो पता करना ना कितना। क्वेश्चन बस इतना है कि फोर्टी फाइव थाउजेंड कमाने के लिए पूरे मुझे बारह महीने बिजनेस करना पड़ेगा, पर मुझे भी तो फोर्टी फाइव थाउजेंड चाहिए ही नहीं, मुझे तो कितना चाहिए? बीस हजार के लिए कितने मंथ काम करना पड़ेगा? Five point three three month. अच्छा ईयर में बता सकते हो क्या? अब, अब मेरा, मेरा, मेरा क्वेश्चन सुनना, फोर्टी फाइव थाउजेंड कितने साल में आता है? एक साल में। तो बीस हजार के लिए एक साल से कम, तो कितना साल है ना यार? एक साल से कम कितना साल? <laughs>
पूरा तो भी है।
बना इस क्वेश्चन को, यही आएगा बेटे एग्जाम में पक्का। इधर क्या आ जाएगा हमारा ईयर कैश फ्लो, हम दोनों ही करेंगे, थ्री पॉइंट फोर फोर पक्का आएगा मुझे ऐसा लग रहा है। और फिर क्यूमुलेटिव कैश फ्लो, ठीक। चलो पहले प्रॉपर कर ले जहाँ तक पहुँच सकते हैं। फर्स्ट ईयर में कितना आएगा बेटे? चालीस। तो यहाँ कितना जमा हो गया हमारे पास? चालीस।
सेकेंड ईयर में कितना आएगा? पचास हज़ार। टोटल कितना हो गया? नब्बे हज़ार। थर्ड ईयर में कितना आएगा? तो टोटल कितना हो गया? फोर्थ ईयर में तो यहाँ टोटल कितना हो गया? हमें तो नहीं पहुँचना है। अब अब ध्यान से समझना मैं कैसे करवाना चाह रहा हूँ, प्लीज अब सुनना ध्यान से, मेरे साथ साथ कर लो। Pay back period is equal, देखो मैं यूनिटरी मेथड का लिए हमारे पास टाइम नहीं है, कम से कम कितना साल लगेगा? तीन तो लगेगा, तो मैंने यहाँ लिखा तीन प्लस, अब ईयर है तो मैं ईयर में भी काम कर सकता हूँ, ठीक है। वन ईयर में कितना आ रहा है? यहाँ ईयर है तो यहाँ ईयर ही लिखूँगा ना यार, ठीक है, यूनिटरी मेथड है यार, पर मैं उतना जाना, यहाँ ईयर है तो यहाँ ईयर, वन ईयर में कितना आ रहा है? फोर्टी फाइव थाउजेंड। तो मुझे कितना चाहिए? बीस और चाहिए, बीस के लिए कितना? तो थ्री पॉइंट, इसको करो solve, one point four, three point four five year है तो यहाँ ईयर लिखा, वन ईयर में टोटल कितना आ रहा है?
point four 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 मतलब four five
फोर्टी फाइव, तो बीस हज़ार कितने ईयर, ठीक है, मंथ में तो हो सकता है, हो जाएगा, या फिर हाँ सही बताएँ थे।
forty five. सही बताइए।
देखो यूनिटरी मेथड अगर बोलोगे तो यूनिटरी मेथड से मैं यहाँ करवा सकता हूँ, पर अभी हमको उतना हम टाइम नहीं बर्बाद कर सकते। अगला एग्जाम्पल, और इसका जवाब सही देना भाई। अच्छा एग्जाम्पल, कॉस्ट बहुत हो गया, थोड़े बड़ा बड़ा काम कर रहे हैं, पाँच लाख। अब मैं घुमाऊँ थोड़ा सा, फर्स्ट ईयर में minus thirty thousand loss, second year में माइनस बीस हज़ार, थर्ड ईयर में तीन लाख सत्तर हज़ार। होता है ना यार, शुरू शुरू में बिजनेस करो ना, कस्टमर आते ही नहीं है, एक दो साल मेहनत करनी पड़ेगी। फोर्थ ईयर में दो लाख पचास हज़ार और फिफ्थ ईयर में वन लाख सेवन। और जान लगा दो इस क्वेश्चन में।
पहला आंसर आया थ्री पॉइंट सेवन टू। मुझे ज़्यादा की उम्मीद है आपसे, ज़्यादा आंसर आने की। थ्री पॉइंट सेवन टू, दो आंसर तो आ गया थ्री पॉइंट सेवन। मैं बाकी लोगों का भी वेट कर रहा हूँ, अ-, अलग आंसर आया ना तो मुझे उम्मीद है। थ्री पॉइंट एट, इतने सारे लोग गलत कैसे हो सकते? और नहीं, ड-, ये गलत नहीं हो सकता, मैंने कब कहा कि गलत भी हो सकता है। <laughs> फाइव से ज़्यादा नहीं आएगा, ये मेरी गारंटी। थ्री पॉइंट थ्री टू हो सकता है, थ्री पॉइंट थ्री टू। मजा तो तब है जब छह आंसर हो। <laughs> फर्स्ट ईयर में कितना, तो यहाँ कितना जाएगा, माइनस थर्टी थाउजेंड। सेकेंड ईयर में यहाँ कितना हो जाएगा, ठीक है। थर्ड ईयर में अब इसका बताना, यहाँ क्या लिखा, थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड। बस यहाँ भर आपको ध्यान देना है कि ये पचास हज़ार सेट ऑफ हो जाएगा, ठीक। फोर्थ ईयर में ये तो ज़्यादा निकल गया। अब इसके बाद मैंने क्या बताया था, सबसे पहले क्या लेना, थ्री, तो थ्री इयर्स प्लस वन टू फिफ्टी इंटू तीन बीस तक तो आ चुका है, पाँच चाहिए और कितना लगेगा, वन एट, थ्री पॉइंट सेवन। कहाँ गलती हुई थी, सही है।
अच्छा मुझे बस इतना बताओ, ये जो मैं लिखता हूँ, ये जो लिख रहा हूँ, ये क्या चीज़ है? Cash Cash inflow मतलब ना ध्यान से कॉन्सेप्ट है।
cash inflow.
मैं ये बना रहा हूँ, इसको बेच रहा हूँ दो सौ रुपये में, पर बनाने का खर्चा भी तो हुआ होगा। अब बनाने का खर्चा हुआ अस्सी रुपये, बेचा कितने में? दो सौ। तो कैश इनफ्लो का मतलब दो सौ रुपये कि फिर अस्सी काटने के बाद, बड़ा इंपॉर्टेंट है कैश इनफ्लो का मतलब क्या है? माल बेचा वो वाला पैसा उसको कैश इनफ्लो बोलूं, या पैसा जो आया और जो गया उसके बाद सब कुछ काटने के बाद जो बचा उसको कैश इनफ्लो बोलूं?
दो सौ पूरा।
पूरा दो सौ ना? हाँ, मतलब खर्च नहीं काटना है पक्का, मतलब किधर? नहीं यार सुनो सीए साहब, हमको डिसाइड तो अभी ही करना है कि हमको प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। नो डाउट ये पैसा जा रहा है आज, ये पैसा आ रहा तो पैसा आ रहा है का मतलब क्या है? सेल्स है या सेल्स में से खर्चे काटने के बाद जो नेट बचा है वो है, क्या चीज है आखिर? या प्रॉफिट है?
आ रहा है अपना।
हाँ, ये जो आ रहा है ना बेटे तीस हजार, तीस हजार, तीस हजार, ये क्या चीज है आखिर?
अच्छा नहीं तीस।
देखो हर साल, देखो पहले साल मैंने यहाँ लगाया और मैंने मैन्युफैक्चरिंग का काम किया, कैलकुलेटर बना रहा हूँ, मैन्युफैक्चरिंग का काम किया तो इस पर कुछ खर्च भी तो हुए होंगे, और खर्च होने के बाद इसको मैंने बेचा, बेचा दो सौ रुपये में, तो वो दो सौ लिख रहा हूँ यहाँ, या फिर वो दो सौ में खर्च काट दिए अस्सी रुपया और नेट मेरे पास बचा एक सौ बीस, तो एक सौ बीस लिख रहा हूँ यहाँ। सवाल बस इतना है, मतलब खर्च को हमको नहीं गिनना है, यहाँ दिमाग चलाना पड़ेगा। कैश इनफ्लो का मतलब क्या है? आ रहा है नेट तो दो सौ रुपये रेवेन्यू,
नहीं कितना पैसा?
तो हमको
मतलब खर्च कुछ भी हो जाए यार, दो सौ, सुनो सर हम तो प्रोजेक्ट करेंगे चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाए, दो सौ रुपए में बेच रहे हो, ढाई सौ रुपए खर्च हो जाए, हो जाने दो, हो जाता है तो मतलब हमको क्या लेना पड़ेगा?
नेट आ
नेट, खर्च वर्च सब काटने के बाद। तो सर ये कैश, कैश इनफ्लो इसको कैलकुलेट किया जाता है। अभी तक तो आपकी लॉटरी लगी थी, दिया रहता था, अब कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो लिखोगे सर पेबैक पीरियड खत्म हो गया कि अभी नहीं, अभी तो कैश इनफ्लो निकालना सीखेंगे। तो एक नोट लिखोगे, calculation of cash inflow. Cash inflows को हम बोलते हैं cash flows after tax, cash flow after tax. ये कोई मेथड नहीं है, पर इसके बिना आपका कुछ भी नहीं होने वाला, ना एनपीवी होगा ना कुछ होगा। सबसे पहले दिया रहेगा सेल्स, उसमें से माइनस करोगे वेरिएबल कॉस्ट। वेरिएबल कॉस्ट क्या होता है? अच्छा, कॉस्टिंग के तो एक्सपर्ट बच्चे बैठे हुए हैं। <laughs> डेप्रिसिएशन फिक्स है कि वेरिएबल? हाँ नहीं, पिछली बैच में बच्चे बोल रहे थे सर ये बताओ कि एसएलएम है कि डब्ल्यूडीवी।
टाइम के हिसाब से।
<laughs> अगर डब्ल्यूडीवी है ना सर तो वो चेंज होते रहेगा, तो वेरिएबल
लग,
है ना। ऐसा आपका तो नहीं है ना क्वेश्चन? वेरिएबल कॉस्ट, इसमें से माइनस करूंगा मैं फिक्स कॉस्ट। फिक्स कॉस्ट मतलब
लगना ही है कर
ठीक है ना, बा, बात करूंगा, आने दो क्वेश्चन बात। इसमें से मैं डेप्रिसिएशन भर माइनस नहीं करूंगा, एक्सक्लूडिंग डेप्रिसिएशन। जो आएगा बच के उसका अच्छा सा नाम बोलो। टैक्स तो माइनस नहीं हुआ, नाम बोलो इसका। नहीं, कॉस्ट शीट की जरूरत भी नहीं, नॉर्मल क्या नाम ये होना चाहिए। सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट भी माइनस हो गए और फिक्स कॉस्ट भी माइनस नहीं हुआ, टैक्स भी माइनस नहीं हुआ, प्रॉफिट
कोट है।
और डेप्रिसिएशन माइनस कर देते तो क्या आता है? ईबीडीटी बोल सकते हैं, earning before depreciation and tax. ठीक है, चल जाएगा। वैसे इसको हम बोलेंगे cash flow before tax. Cash flow मतलब डेप्रिसिएशन को अभी यूज ही नहीं किया। आप ईबीडीटी भी बोल सकते हैं, बहुत सारे नाम है इसके। ठीक है, कैश फ्लो बिफोर टैक्स। इसमें से माइनस क्या करेंगे? डेप्रिसिएशन।
सर जबरदस्त टाइम पास नहीं कर रहे हो क्या? मतलब यार इधर से डेप्रिसिएशन एक्सक्लूड दिखाया ही क्यों? बाद में बात करता हूँ अभी। जो आएगा उसका नाम बोलो आप। अच्छा ईबीटी और पीबीटी अलग अलग होता है। अच्छा तो लोग पागल है जो अर्निंग बिफोर टैक्स भी बोलते हैं, profit before earning before tax,
सेंस में
ये ईबीआईटी है।
आई टी तो
अभी तो मैं लिखता हूँ पहले इसको, मैं पीबीटी लिख रहा हूँ अभी, ठीक है। अभी बहुत ज़्यादा एक ही दिन में अगर परेशान करूँगा ना तो कोई मतलब नहीं। माइनस क्या होगा? टैक्स। अब नाम बोलो इसका, पीएटी, तो सही। फुल फॉर्म ना लिखूं चल जाएगा ना। फिर क्या करते हैं, प्लस डेप्रिसिएशन, तो जो आएगा उसका नाम रहेगा कैश फ्लो आफ्टर टैक्स, इसी को कैश फ्लो बोला जाता है। पिछली बैच के बच्चे मुझसे पूछ रहे थे डेप्रिसिएशन एड बैक क्यों किया, उनको शर्म आनी चाहिए, पर आप लोग समझदार हो।
वो
तो माइनस क्यों किया? सुनो मेरी बात ठीक से समझना। ये सब समझ में आता है हमको। ये जो आया इसका नाम क्या है? सी एफ बी टी। आप सी एफ बी टी बोल सकते हो। सी एफ बी टी मतलब क्या इसमें से डेप्रिसिएशन माइनस हुआ? नहीं। टैक्स माइनस हुआ क्या?
नहीं।
नहीं। अब धी-, हिसाब से बताना मुझे। ये है टोटल दो लाख, डेप्रिसिएशन कितना है? डेप्रिसिएशन है पचास हजार, ठीक है। अब बेटे अब, अब दिमाग चलाना थोड़ा सा। ये डेप्रिसिएशन माइनस हो चुका है, इसमें से नहीं हुआ है। डेप्रिसिएशन माइनस करना है कि नहीं करना? नहीं करना। हमें सिर्फ वही खर्चे माइनस करना जो कैश में हुए। उसके पीछे क्या वजह है ये आराम से समझा दूँगा, पर डेप्रिसिएशन तो कभी खर्च मानना ही नहीं है। अब मुझे टैक्स माइनस करना है और टैक्स का रेट है थर्टी परसेंट। टैक्स निकालो कितना आ रहा है, पर किसने कहा कि दो लाख पे निकालना? भाई दो लाख पे कहा यार इनकम टैक्स वाला गोली मार देगा आप, आप नहीं समझ रहे हो इनकम टैक्स वाला। वो कहेगा पागल हो सीए लोग हो आप लोग, टैक्स के लिए, टैक्स के लिए तो डेप्रिसिएशन माइनस करना ही पड़ेगा, सही टैक्स का अमाउंट चाहिए मुझे, इसमें से सिर्फ टैक्स माइनस होगा। कैसे करें? दो लाख पे टैक्स निकलेगा कि डेढ़ लाख पे? डेढ़ लाख पे, डेढ़ लाख पे टैक्स कितना आ रहा है? फोर्टी फाइव थाउजेंड। तो इसमें से सिर्फ क्या माइनस होगा? पैंतालीस। पर क्या इंस्टीट्यूट बोलता नहीं भाई ये क्या आप सीधा सीधा कर रहे हो, बोले थोड़ा लंबा लेके चलते हैं। दो लाख में से कितना माइनस किया आपने? फोर्टी फाइव, कितना आया? One lakh fifty five thousand. थोड़ा जल्दी तो नहीं, one lakh fifty five thousand यहाँ। अब वो लोग वो क्या करते, बोलते नहीं हम टाइम पास करेंगे। दो लाख फिर डेप्रिसिएशन कितना? पचास हजार, यही तो चाहिए था हमें जिस पे टैक्स निकालना है। एक पचास, फिर इसका कितना निकाला? फोर्टी फाइव, फिर क्या करो माइनस करो कितना? एक लाख पाँच हजार, बेकार का माइनस कर दिया क्या? डेप्रिसिएशन, वापस क्या कर दो पचास हजार, तो आंसर कितना आएगा? वन फिफ्टी फाइव। करना कैसे? ऐसे भी कर सकते हो, डायरेक्ट भी कर सकते हो, पर फिर वो प्रेजेंटेशन में बैठता नहीं है, इसलिए हम अगर टैक्स का अमाउंट दे देता तो अलग बात है, ठीक है। तो ये समझ में आया ना, टैक्स डेप्रिसिएशन माइनस करके प्लस क्यों किया? ठीक है, अब लिखो एग्जाम्पल। डेप्रिसिएशन का मेथड मालूम है ना कौन कौन सा होता है? एस एल एम और डब्ल्यू टी पी, बस उससे ज्यादा ज्ञान नहीं लेना है हमको, तो ही झेला नहीं जाएगा। तो लिखोगे अब मुझे मेरा टारगेट क्या, सुनो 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 बच्चे, मैं आपको ये दूंगा, जनरली यही दिया रहता है, और आपको ये निकालना है, ठीक। अब आपकी स्पीड का खेल है, तो मैं आपको सी एफ बी टी दे दूं, यस सी एफ बी अस्सी हजार, और सर टैक्स का रेट भी दे दो थर्टी परसेंट, और सर डेप्रिसिएशन का भी रेट दे देते हैं ट्वेंटी परसेंट, और आपको क्या निकालना है? सी एफ ए टी। तो पिछली बैच में बच्चे क्या किए थे, ये अस्सी हज़ार पे ट्वेंटी परसेंट डेप्रिसिएशन निकाल लिए थे, पर आप लोग समझदार हो, आप एक लाख पे निकालोगे। सर आपको पहले से मालूम था ना? हाँ मुझे पहले से मालूम था कि आप अस्सी हज़ार पे निकालोगे। सिक्सटी टू फाइनल।
नहीं आ रहा। आगे आ गया आंसर। सिक्सटी टू फाइनल है ना? कोई ऐसा था जिसने अस्सी हजार पे निकाला था? कोई नहीं था। गुड, सब मन ही मन में थे, बता नहीं रहे वो अलग बात है। अब देखो फिर गलती करवाता हूँ, लिखोगे एग्जाम। हाँ बेटे ये सब काम आने वाला है। किसी बच्चे ने मुझे मैसेज किया था पिछली बार बैच में, सर मैंने सिर्फ आंसर आंसर लिखा हूँ। ठीक है, अब हमारे पास पंद्रह मिनट बाकी है। टारगेट यही रहेगा, इसको समझना है अच्छे से। आ, मुझे मालूम है क्योंकि क्वेश्चन मेरे देखे हुए अच्छे से, मुझे मालूम है कि इंस्टीट्यूट ने क्या क्या किया। उनका एक ही टारगेट है, बच्चों को फेल करना। और उनने क्या क्या किया <laughs> उन्होंने क्या क्या किया है वो मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ। मैं भी तो देखूँ कि आप झेल पा रहे हो कि नहीं इंस्टीट्यूट। अगला एग्जाम्पल, सावधानी से करना है ना, सावधानी से। C F B T seventy five thousand, ठीक है sir. Tax rate forty percent, cost of project की जगह अब वो कॉस्ट ऑफ मशीन लिखेगा। ठीक है भाई, कोई फर्क नहीं पड़ता हमको। कॉस्ट ऑफ मशीन एक लाख दस हजार। फिर ऐसा सेल्वेज करके लिखता है, कभी नाम सुना है? दस हजार। ऐसा लाइफ भी दे देता है पाँच साल, और बोलता है सी एफ ए टी निकालिए। क्या लगता है? फिफ्टी टू? हाँ, उन्हें हिंदी में वही बोला था। फिफ्टी थ्री। डेप्रिसिएशन कितना निकला?
Twenty thousand.
तो बच्चों का एक क्वेश्चन आया था कि सर अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा है तो एस एल एम मेथड की डब्ल्यू डी वी।
डब्ल्यू डी वी। पर यहाँ, पर यहाँ हम डब्ल्यू डी वी लगा सकते हैं। अगर यहाँ परसेंटेज दिया रहता तो, तो डब्ल्यू डी वी, कसम खा लो गलती मत करना। अगर परसेंटेज दिया रहता तो डब्ल्यू डी वी, पर दिया नहीं है। नहीं, लाइफ भी दे दिया, परसेंटेज भी दे दिया, डब्ल्यू डी वी।
नहीं नहीं।
इसका कर लिया है सॉल्व। कितना आ रहा फाइनल आंसर? 53। एग्जाम्पल चलो देखता हूँ कितना नॉलेज है। C F B T one lakh twenty five thousand, ठीक है सर। टैक्स 35%। मैं ये बार बार चेंज करता हूँ ना टैक्स रेट, उसकी वजह क्या है मालूम है? क्योंकि पहले ना मैं तीस तीस परसेंट लिखाता था, तो पेपर में भी ना कुछ भी क्यों ना हो 30% डाल के आ गए बच्चे, ऐसा हुआ है। ठीक है सर, अब क्या चाहिए आपको? कॉस्ट ऑफ मशीन एक लाख दस हजार, सैलवेज दस हजार, depreciation 20% per annum, S L M method, P F T question mark. ये क्वेश्चन आया हुआ है आई सी, उम्मीद कर रहा हूँ आंसर सही हो। 950 सभी का, इतने सारे लोग गलत नहीं हो सकते वैसे, पर फिर भी एक शक तो होता है। तो सी एफ बी टी कितना? एक लाख पच्चीस हजार, बहुत अच्छे। माइनस क्या करेंगे? कितना? बाईस हजार, बीस हजार। अगर रेट दिया है तो डेप्रिसिएशन निकालते समय सैल्वेज वैल्यू माइनस नहीं करते। कहाँ पढ़ा था? फाउंडेशन।
ठीक है, तो गलती एक ही हो सकती है कि एक दस पे आप बीस परसेंट निकाल लो, जबकि सॉरी एक लाख पे बीस परसेंट निकाल लो, जबकि निकालना है एक लाख दस हजार का बीस परसेंट। कितना आया है? फिर तो कर लिया होगा आपने। फाइनल कितना आ रहा आंसर? Eighty eight nine. Example, ये लास्ट एग्जाम्पल हो सकता है, अगर सही सही जवाब दे दो तो दिक्कत नहीं। प्रॉपर प्रेजेंटेशन के साथ में मुझे रिटर्न में आंसर चाहिए, ठीक। सी एफ प्रॉपर प्रेजेंटेशन नहीं भी करो पर थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाकर काम। सी एफ बी टी ले लेते हैं हम forty five thousand. Depreciation, depreciation नहीं तो डेप्रिसिएशन का अमाउंट लिख कर दे दो ना, बहुत मुश्किल होता है डेप्रिसिएशन निकालना। टेन थाउजेंड ये फिर निकालना है। क्या चीज़ बचा? पाँच। हाँ, टाइम पास तो नहीं करोगे ना? टाइम पास का मतलब समझ रहे हो ना? नहीं नहीं, हम तो डेप्रिसिएशन ऐड करेंगे ही, ठीक है, या माइनस करेंगे, सवाल ही पैदा नहीं होता। फोर्टी फाइव थाउजेंड मालूम है, फाइव थाउजेंड मालूम है, बात खत्म ना यार। मान लो इस क्वेश्चन में मैं डेप्रिसिएशन नहीं देता तो क्या डेप्रिसिएशन ढूंढते हुए बैठते कहाँ है डेप्रिसिएशन बिना उसके? सीधी सी बात है, C F B T minus tax, answer कितना आ जाएगा? चालीस, सीधा सी एफ। अभी कुछ पढ़ा नहीं हम लोगों ने, सिर्फ पे बैक पीरियड रफली समझा है कि क्या होता है करके, लिखवाया कुछ भी नहीं। बस डेप्रिसिएशन आपको निकालना, डेप्रिसिएशन की ज़रूरत पड़ेगी और बहुत ज़्यादा ज़रूरत, बड़े बड़े क्वेश्चंस है। अ, मुझे बस इतना बताओ, इसको लिखना नहीं है, ये सब आता है, मैं बस एक पूछ रहा हूँ। जैसे एक लाख रुपए है और डेप्रिसिएशन का रेट है मान लो पच्चीस percent per annum, W D B method, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल, डेप्रिसिएशन निकाल सकते हो क्या? डब्ल्यू डी बी समझ रहे हो ना यार?
पहले साल का कितना है? पच्चीस। दूसरे का one eight seven five zero, one four zero zero six two, ठीक है चल जाएगा। फाइव फोर सेवन ले लिया। कैसे निकाल रहे हो? अलग अलग तरीके हो गए सबके पास। माइनस करके ना, माइनस कैसे करते हो? माइनस पच्चीस परसेंट। फिर, फिर भी मैं बता देता हूँ, ये ज़रूरत पड़ेगी। एक तो ये है एक लाख माइनस पच्चीस परसेंट माइनस पच्चीस परसेंट माइनस पच्चीस परसेंट, ऐसे ही कर रहे हो ना?
सर डेप्रिसिएशन का
डेप्रिसिएशन का अमाउंट नहीं
तो उसमें डेप्रिसिएशन का अमाउंट
अमाउंट कहाँ आ रहा है?
अच्छा, आप एक लाख ऐसा कर रहे हो इंटू पच्चीस परसेंट माइनस पच्चीस परसेंट, बड़ा नहीं हो गया?
टोटल परसेंट।
सुनो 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 बच्चों, सुनो सुनो सुनो, सीखना पड़ेगा। पहला एक लाख कैलकुलेटर में इंटू पच्चीस परसेंट कितना आ गया? अब सिर्फ माइनस पच्चीस परसेंट करना है ना, ये आ गया अठारह, फिर माइनस पच्चीस परसेंट, फिर माइनस पच्चीस परसेंट। एक तो ये तरीका हुआ जो मुझे ज़्यादा लंबा लगता है। <laughs> देखो ये सीधा सीधा है, हम इंटू इक्वल टू ये सब नहीं करेंगे, सीधा माइनस पच्चीस परसेंट माइनस पच्चीस परसेंट करेंगे। दूसरा पहले साल का डेप्रिसिएशन मालूम है ना, ये चीज़ें सीखना पड़ेगा। पच्चीस हज़ार है पहले से, क्योंकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, पहले साल का पच्चीस हज़ार है सर। अब दूसरे साल में खास बात क्या है कि यार जो पहले साल का है उसका पचहत्तर परसेंट ही होगा, समझ रहे हो ना यार, पच्चीस परसेंट कम होते जाएगा ना, तो ये सेवेंटी फाइव परसेंट ही होगा, ये सेवेंटी फाइव परसेंट ही होगा। तो हम ऐसे कर सकते हैं, कैलकुलेटर पॉइंट सेवन फाइव लिखो इंटू पच्चीस हज़ार इक्वल टू करो एक बार, दो बार इक्वल टू करो, तीन बार इक्वल टू करो, चार बार इक्वल टू करो, ऐसे निकल सकते हैं। मोर स्टडी मोर कंफ्यूजन। देखो सबसे ये क्योंकि ना बहुत लंबा कैलकुलेट, आपको क्या लग रहा है एक आध दो साल का आएगा, लंबा दे देता है दस साल का, कर लो भाई दस साल तक डेप्रिसिएशन का। एक तरीका क्या था हमारा, एक लाख इंटू पच्चीस परसेंट माइनस पच्चीस परसेंट माइनस पच्चीस परसेंट, ऐसे करके कर सकते हैं। दूसरा point seven five into twenty five thousand, एक दो तीन चार, ऐसे भी करके कर सकते हैं।
कल इसी के आगे चलेंगे। कल ऑलमोस्ट मैं आपको बेसिक ख़त्म करवाऊंगा। कल जैसे अभी तो डेढ़ घंटा हो गया, ब्रेक रहेगा पंद्रह बीस मिनट का और फिर ब्रेक के बाद पढ़ेंगे। आज क्लास ओवर करना है, ठीक है? कल से डिस्कस करेंगे, कल लिखवाऊंगा ये सारी चीज़ें।